जय हिंद। बच्चों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिनों में तिमाही परीक्षा शुरू होने वाली है, जिसके लिए तैयारी आप लोग कर रहे होंगे और महत्वपूर्ण प्रश्नों को खोज रहे होंगे कि कौन-कौन से प्रश्न परीक्षा में आ सकते हैं, कौन-कौन से प्रश्न हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, कई बार पूछे गए हैं। ऐसे प्रश्नों को लेकर हम आए हैं। बच्चों, आपकी ये खोज हम आज पूर्ण किए देते हैं, क्योंकि हम लेकर आए हैं आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज, जिसमें अत्यंत महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे। और ये प्रश्न न केवल तिमाही परीक्षा के लिए इंपॉर्टेंट होंगे, बल्कि अर्धवार्षिक और वार्षिक परीक्षा के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण होंगे। तो नमस्कार बच्चों, मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं Yadav sir PCMB क्लासेस। बच्चों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं कक्षा बारहवीं का विलयन चैप्टर। अब ये जो चैप्टर है बेटा, इसका कुछ अंश कक्षा ग्यारहवीं में भी आपको मिलेगा चैप्टर नंबर वन में, लेकिन ये जो चैप्टर है विलयन, जिसका विस्तृत वर्णन ट्वेल्थ क्लास की विलयन चैप्टर में दिया गया है, जिसे हम डिस्कस कर रहे हैं। ये वीडियो कक्षा ग्यारहवीं के लिए भी बहुत महत्वपूर्ण है और कक्षा बारहवीं के लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। ये वीडियो तिमाही परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है, अर्धवार्षिक के लिए भी है और वार्षिक परीक्षा के लिए भी महत्वपूर्ण है। तो बच्चों चलो शुरू करते हैं आज का ये सेशन, जिसमें हम शुरू करेंगे विलयन से। तो विलयन चैप्टर है बेटा, इस विलयन चैप्टर में हम लोग क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं, चलो फटाफट हम देख लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं विलयन और विलयनों के प्रकार। तो हम इस अध्याय में विलयन और विलयनों के प्रकार को डिस्कस करने वाले हैं कि विलयन क्या होते हैं, कौन-कौन से विलयन हैं, इसके क्या-क्या प्रकार होते हैं। तो इन विलयनों को हम जानेंगे। साथ ही साथ विलयनों की सांद्रता को व्यक्त करने की विधियों को पढ़ेंगे। क्या पढ़ेंगे बेटा? विलयनों की सांद्रता को व्यक्त करने की विधियों को डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ इनमें विलेयता तथा विलेयता से संबंधित प्रश्न जो बनते हैं परीक्षा में, उन प्रश्नों को भी हम इस अध्याय में डिस्कस करेंगे। इसके अतिरिक्त द्रवीय विलयनों का वाष्पदाब हम इस अध्याय में पढ़ने वाले हैं। सभी वाष्पदाब को देखेंगे, वाष्पदाब में अवनमन कब होता है, उन्नयन कब होता है, ये सब चीजें इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। महत्वपूर्ण प्रश्न बनेगा बेटा आपका इस अध्याय से कि आदर्श एवं अनादर्श विलयन क्या है। आदर्श एवं अनादर्श विलयन से बहुत बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके अतिरिक्त अणुसंख्यक गुणधर्म में भी आपको बहुत सारी चीजें पढ़ने मिलेगी, इससे भी बहुत सारी चीजें आपको पूछी जाती है। तो चलो बच्चे, आज हम शुरू करते हैं विलयन से। तो विलयन की सबसे पहले हम लोग परिभाषा जानेंगे कि विलयन क्या होता है। सबसे पहले परिभाषा जानने से पहले आप एक एग्जाम्पल बताइए कि एग्जाम्पल इसका क्या बनेगा, है ना। यदि मैं आपसे पूछूं कि विलयन की, विलयन का एग्जाम्पल क्या है, तो आप लोग जरूर जवाब देंगे कि सर यदि हम पानी में नमक या शक्कर को घोल देते हैं तो यह एक विलयन बन जाता है। तो बिल्कुल सही जवाब है बेटा। यानी हम किसी पदार्थ को जल में घोल दें तो वो विलयन बन जाता है। लेकिन विलयन को हम किस तरह से डिफाइन कर सकते हैं, इसकी क्या परिभाषा बनेगी, उस परिभाषा को हम समझते हैं बेटा। चलिए, तो विलयन की क्या परिभाषा बनेगी बेटा, विलयन की परिभाषा कैसे लिखेंगे परीक्षा में दिया जाएगा, तो आप लिख सकते हैं कि दो या दो से अधिक, दो या दो से अधिक दो या दो से अधिक पदार्थों के, है ना, किसके, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को, किसको बेटा, समांगी मिश्रण को, समांगी मिश्रण को क्या कहते हैं, विलयन कहते हैं। तो परिभाषा क्या बन जाएगी, दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को ही विलयन कहते हैं। अब विलयन किन किन पदार्थों से मिलकर बना होता है, तो विलयन जिन पदार्थों से मिलकर बना होता है उन्हें विलयन के घटक कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चे, विलयन के घटक कहते हैं। और विलयन के घटक को ही अवयव कहा जाता है। सर अवयव क्या चीज है बेटा, जिन चीजों से मिलकर कोई भी वस्तु बनती है, चीज बनती है, उन्हीं चीजों को हम लोग उनके अवयव कहते हैं। तो हम देखते हैं कि विलयन के कौन कौन से अवयव हैं या विलयन के कौन कौन से घटक हैं। तो बच्चे आप लोगों को बता दूं कि विलयन के दो घटक होते हैं। एक घटक होता है बेटा विलेय, एक घटक क्या होता है विलेय, और दूसरा घटक होता है बेटा विलायक। दूसरा घटक क्या होएगा, विलायक होएगा। सर विलेय क्या होते हैं, सर जी विलायक क्या होते हैं, तो चलो बेटा इनको हम डिस्कस करते हैं। चलो आओ जरा देखें कि क्या होते हैं विलेय और क्या होता है विलायक। तो भैया विलेय कौन है, किसी भी विलयन का ऐसा घटक, ये घटक है ना इसका, विलयन का घटक है कि नहीं है, बिल्कुल। तो किसी भी विलयन का वह घटक जो विलयन में कम मात्रा में उपस्थित होता है, जो विलयन में किस मात्रा में उपस्थित होता है बेटा, कम मात्रा में उपस्थित होता है, उन्हें ही क्या कहते हैं हम लोग, विलेय कहते हैं। क्या कहते हैं उन्हें, विलेय कहते हैं। किनको विलेय कहते हैं, जो विलयन में कम मात्रा में घुले हुए हैं। सर जो विलयन में अधिक मात्रा में घुले हुए हो तो, है ना, जो विलयन में अधिक मात्रा में घुले हुए हो तो उन्हें विलायक कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा, विलायक कहेंगे, है ना। ऐसे घटक, या आप कह सकते हैं किसी विलयन के वे घटक जो विलयन में अधिक मात्रा में उपस्थित हों या घुले हुए हों, उन्हें क्या कहते हैं, विलायक कहते हैं। उदाहरण के लिए यदि आप उदाहरण ले लो बेटा, सर हमने पानी में ना शक्कर को घोला है, पानी में किसको घोला बेटा, शक्कर को घोला है, समझे कि नहीं समझे। तो इसमें सर पानी की मात्रा अधिक है, पानी की मात्रा अधिक है और शक्कर की मात्रा कम है, तो क्या हम शक्कर को विलेय कह सकते हैं? बिल्कुल कह सकते हैं बेटा, क्योंकि ये कम मात्रा में है। और पानी क्या है, विलायक है। क्या है पानी, विलायक है, क्योंकि ये अधिक मात्रा में है। समझे कि नहीं समझे। तो जो विलयन में अधिक मात्रा में उपस्थित होता है उसे क्या कहते हैं, विलायक कहते हैं। और जो विलयन में कम मात्रा में उपस्थित होता है उसे कहते हैं विलेय। क्या कहेंगे बेटा उसे, विलेय कहेंगे। तो इतनी बात समझ में आ गई होगी कि विलायक क्या है और विलेय क्या है। ये दोनों विलेय और विलायक विलयन के घटक कहे जाते हैं। क्या कहे जाते हैं बेटा, विलयन के घटक कहे जाते हैं, विलयन के अवयव कहे जाते हैं। चलो अब आगे देखते हैं। आपने एग्जाम्पल भी समझ लिया, विलेय और विलायक की डेफिनेशन भी समझ लिया। अब आगे समझेंगे बेटा विलयन के प्रकारों को कि विलयन कितने प्रकार के होते हैं। तो विलयन बहुत तरीके से हो सकते हैं बेटा, लेकिन हम इनको अलग अलग आधार लेकर हम इनकी डेफिनेशन अलग अलग देखेंगे, अलग अलग इनके प्रकार देखेंगे। तो चलो सबसे पहले हम विलयन के प्रकार में देखेंगे कि विलयन कौन कौन से प्रकार के होते हैं। तो इसमें देखो बेटा घटक के आधार पर देखते हैं हम लोग, घटकों की संख्या के आधार पर। किसके आधार पर बेटा? घटकों की संख्या के आधार पर, है ना, घटकों की संख्या के आधार पर विलयन कितने प्रकार के होते हैं? तो देखो भैया, घटकों की संख्या लिया जाए, घटक कौन, जो अभी अभी पढ़े हमने, विलेय और विलायक, तो इनकी संख्या के आधार पर अगर हम विलयन के प्रकार देखेंगे तो विलयन यहां पर आपको देखने मिल जाएंगे बेटा दो प्रकार के। कितने प्रकार के देखने मिल जाएंगे? दो प्रकार के देखने मिल जाएंगे। एक मिलेगा आपको, मुख्य रूप से दो ही प्रकार के मानो, वैसे तो होते आगे भी है पर दो मानो अभी फिलहाल के लिए। तो पहला यदि हम बात करेंगे तो पहला होगा बेटा द्विअंगी विलयन। क्या होगा? द्विअंगी विलयन होगा। और दूसरा जो होगा वो क्या होगा? त्रिअंगी विलयन होगा। क्या होगा बच्चे? त्रिअंगी विलयन होगा। सर द्विअंगी विलयन क्या होते हैं और सर त्रिअंगी विलयन क्या होते हैं? तो समझो बेटा, यदि किसी विलयन में, है ना, घटकों की संख्या दो है, क्या है बेटा घटकों की संख्या दो है, ये लिख देता हूं मैं घटक, तो घटकों की संख्या कितनी है? दो है, तो ऐसा विलयन क्या कहलाएगा? द्विअंगी विलयन कहलाएगा। और घटकों की संख्या यदि तीन है तो वह त्रिअंगी विलयन कहलाएगा। है ना, सिंपल एकदम से, है ना। तो देखो, ऐसा विलयन जिसमें घटकों की संख्या कितनी होती है? दो होती है, वो क्या कहलाते हैं? द्विअंगी विलयन कहलाते हैं। और ऐसा विलयन जिसमें घटकों की संख्या तीन होती है वे क्या कहलाते हैं? त्रिअंगी विलयन कहलाते हैं। इतनी बात तो समझ में आ गई होगी बेटा, है ना। अब आप लोग कमेंट में ये बताओ कि चार अंगी विलयन किसे कहेंगे? कमेंट में बताना बेटा आपको, है ना, चार अंगी विलयन किसे कहेंगे, ठीक है। अच्छा, द्विअंगी विलयन के एग्जाम्पल क्या होंगे? तो द्विअंगी एग्जाम, द्विअंगी विलयन के एग्जाम्पल देख लो बेटा। यदि मैं मान लो मैं पानी में, इसमें पानी में क्या घोल देता हूं, मैं शक्कर घोल देता हूं, पानी में मैं शक्कर घोल देता हूं, तो मेरे पास में एक विलायक है और एक विलेय है, तो मेरे पास में घटकों की संख्या तो दो ही हुई। कितनी हुई बेटा? दो हुई। लेकिन यहां पर देखूंगा मैं कि यदि मैंने पानी में शक्कर तो मिलाया है, क्या मिलाया है? शक्कर तो मिलाया है, साथ ही साथ मैंने थोड़ा नमक भी मिला दिया है। थोड़ा क्या मिला दिया बेटा? नमक मिला दिया। अब बताइए, मेरे पास में यहां पर दो प्रकार के विलेय हैं, एक है शक्कर, एक है नमक, जबकि एक विलायक है पानी। तो अब जल्दी से बताओ कि विलेय और विलायक यानी घटकों की संख्या तीन है कि नहीं है? तो यदि घटकों की संख्या तीन हुई तो ऐसा विलयन क्या कहलाएगा बेटा? त्रिअंगी विलयन कहलाएगा। यानी नमक, शक्कर और पानी का घोल क्या है? त्रिअंगी विलयन है। और पानी और शक्कर का घोल क्या है? द्विअंगी विलयन। ऐसा कह सकते हैं एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। ऐसा कह सकते हैं कि पानी और शक्कर का घोल जो है वो क्या है? एक प्रकार का द्विअंगी विलयन है। और पानी, शक्कर और नमक का घोल क्या है? त्रिअंगी विलयन है। बाकी अन्य द्विअंगी विलयनों को हम आगे डिस्कस करेंगे, क्योंकि द्विअंगी विलयन के ही प्रकार आपको इस अध्याय में अधिकतर देखने मिलेंगे बेटा। त्रिअंगी विलयन हमको बहुत कम मिलेंगे इस अध्याय में, सबसे ज्यादा आपको मिलेंगे क्या? द्विअंगी विलयन, और इसके एग्जाम्पल पढ़ने मिलेगा, ठीक है बेटा। लेकिन कमेंट में आपको बताना है कि चार अंगी विलयन कौन होते हैं, है ना, और साथ ही साथ उदाहरण भी बताना है, ठीक है बेटा। तो ये हो गया घटकों की संख्या के आधार पर विलयन के प्रकार। चलो बच्चे अब आगे दूसरे प्रकार भी समझ लेते हैं, है ना। तो दूसरा प्रकार हम समझेंगे बच्चे कि पदार्थों की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयन कितने प्रकार के होते हैं। तो चलो उसके लिए मैंने एक चार्ट बनाया हुआ है। इस चार्ट में हम भौतिक अवस्था के आधार पर देखेंगे, पदार्थों की भौतिक अवस्था के आधार पर देखेंगे कि विलयन कितने प्रकार के होते हैं। क्या आप लोगों को अभी तक जो समझा है वो समझ में आया है? अगर हाँ तो बता देना बेटा, अगर ना आए तो फिर से आप जब वीडियो खत्म हो जाएगा तो रिवाइज करके देख सकते हो। समझ में आया? तो चलिए अब आगे देखते हैं बेटा विलयन के अन्य प्रकारों में। तो हम बात करेंगे किसकी, कि पदार्थों की भौतिक अवस्था के आधार पर। किस आधार पर बच्चे? पदार्थों की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयन के प्रकार कौन कौन से होते हैं। तो भैया विलयन के प्रकार भौतिक अवस्था के आधार पर नौ प्रकार के बनाएंगे। कितने प्रकार के बनाएंगे? नौ प्रकार के बनाएंगे। एक बात बताना तो पदार्थ की भौतिक अवस्थाएं कितनी होती है मुख्य रूप से? तो आप बोलेंगे सर तीन होती है, हमने तो पहले से पढ़ा हुआ है। एक होती है ठोस, एक होती है द्रव, एक होती है गैस, है ना। इसके अतिरिक्त भी अन्य अवस्थाएं होती है बेटा पदार्थ की, जिसको हम चौथी अवस्था में प्लाज्मा को रखते हैं। और पांचवी अवस्था जो होती है वो होती है बेटा बोस आइंस्टीन संघनन, है ना, बोस आइंस्टीन संघनन होता है। तो ये हमारे पास में पांच अवस्था होती है, लेकिन मुख्य रूप से कितनी अवस्था माना जाएगा? तीन अवस्था माने जाएंगे। और इन तीनों अवस्थाओं के आधार पर ही, है ना, विलयनों के हम नौ प्रकार बनाएंगे। कितने प्रकार बनाएंगे बच्चे? नौ प्रकार बनाएंगे। सर जी नौ प्रकार तो बहुत ज्यादा हो जाएंगे, इतना सारा कैसे याद करेंगे? तो देखो बेटा मैं आपको ना तरीका बताता हूँ। इन तरीकों को आप बड़े ध्यान से समझना, बहुत जल्दी समझ में आ जाएगा, है ना, बड़े आराम से समझना है आप लोगों को, एक ही बार में समझ में आ भी जाएगा। तो चलो बेटा कैसे बनाएंगे? तो हम लोगों को यहाँ पर विलेय और विलायकों को देखना है। आप लोगों ने इससे पहले पढ़ा हुआ, अभी के अभी पढ़ा है, क्या पढ़ा है कि विलेय कौन होते हैं और विलायक कौन होते हैं। तो विलेय जो बेटा कम मात्रा में रहते हैं और विलायक क्या होते हैं? अधिक मात्रा में रहते हैं। तो विलेय कम मात्रा में होंगे और विलायक क्या होंगे? अधिक मात्रा में होंगे। आप कैसे याद रखोगे कि कम मात्रा में विलेय है और विलायक अधिक मात्रा में? तो ध्यान रखना, देखो समझने के लिए सिर्फ ये कहीं तो लिखा हुआ नहीं है ऐसा किसी किताब में या किसी साइंटिस्ट ने नहीं कहा कि भैया विलेय कम मात्रा में क्यों है और विलायक ज्यादा मात्रा में क्यों है और इसे कैसे याद रखा जाएगा, है। ये सिर्फ समझने की दृष्टि से है कि देखो विलेय में तीन अक्षर दिखाई दे रहे हैं बेटा, विलेय में तीन अक्षर दिखाई दे रहे हैं ना, तो ये कम है, जबकि यहाँ देखो विलायक में कितने अक्षर हैं? चार अक्षर हैं, तो ये ज्यादा है। तो आप ऐसे समझने की, सिर्फ समझने की दृष्टि से, ठीक है, कि समझने की दृष्टि से विलायक अधिक होते हैं और विलेय क्या होते हैं? कम होते हैं। यही ये अपना तरीका है याद करने का, बाकी आप लोग किस प्रकार याद रख सकते हैं वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है बच्चे, चलो शुरू करते हैं। आप लोगों को क्या काम करना है, इन नौ प्रकारों को किस प्रकार हल करेंगे, कैसे बनाएंगे नौ प्रकार। तो सबसे पहले यहां पर विलेय के रूप में मैं ले लेता हूं बेटा यहाँ पे गैस, क्या ले लेता हूं विलेय के रूप में मैं यहाँ पे गैस ले लेता हूं, है ना, और यहां पर विलायक के रूप, रूप में ले लेता हूं मैं पुनः गैस, यानी विलेय भी गैस है और विलायक भी गैस है, विलेय गैस विलायक गैस। ठीक है, चलो अभी एग्जाम्पल मैं तो बताता हूं, थोड़ी देर वेट कर लो, मैं इनको कैसे बनाते हैं वो सिखा देता हूं आप लोगों को। तो गैसीय अवस्था ले लिया मैंने, एक ले लूंगा मैं यहाँ पे द्रव, क्या ले लूंगा मैं यहाँ पे द्रव, लेकिन विलायक अभी भी मैं क्या लूंगा बेटा, गैस। क्या लूंगा यहाँ पे? गैस लूंगा। अब मेरे पास में गैस तो हो गया, द्रव तो हो गया, अब ठोस बचा है, तो ये लो, यह आ गया ठोस। लेकिन विलायक अभी भी क्या लूंगा मैं? गैस लूंगा। क्या लूंगा भैया? गैस लूंगा। चलो आगे देखो, ठीक जैसा यहाँ पर लिया हो ना वैसे यहाँ पे चौथे पांचवें और छठवें में भी लेना है, ठीक बात है। हम्म, लो जरा यहाँ पे, यहाँ पर भी ले लेंगे हम लोग गैस, ठीक है बेटा। फिर यहाँ ले लेंगे हम लोग द्रव, फिर यहाँ पर ले लेंगे हम लोग पुनः क्या ले लेंगे? ठोस ले लेते हैं भैया, गैस तो ले लिया हमने, तो ये ले लेंगे ठोस। क्या हो जाएगा यहाँ पे? ठोस। सर जी हमने तो गैस ले लिया था, अब यहाँ पे ना एक काम करते हैं, यहाँ द्रव ले लेते हैं। द्रव ले लिया जाए तो ये ले लिया मैंने, ये हो गया द्रव, यहाँ पे भी ले लिया मैंने द्रव, यहाँ पे भी ले लिया मैंने द्रव। देखो छह बन गए कि नहीं? अब तीन प्रकार तो ऐसे ही बना देंगे हम लोग। देखो यहाँ पे गैस द्रव ठोस, गैस द्रव ठोस, और यहाँ पर भी ये हो गया गैस, ये हो गया बेटा द्रव, और ये हो जाएगा ठोस, ठीक है। और जब यहाँ पर गैस और द्रव आ ही गया है तो अब बचा क्या हमारे पास में? अब बच गया हमारे पास में ठोस। तो यहाँ पर ले लेते हैं बेटा ठोस, यहाँ पर भी क्या ले लेते हैं ठोस, और यहाँ पर भी क्या ले लेते हैं ठोस। चलिए अब इनके एग्जाम्पल देखते हैं, है ना। देखो नौ के नौ बताया ना, नौ के नौ के समझ में आया, समझ में आया कि नहीं? चलिए आगे देखो, गैस विलेय है और विलायक भी क्या है बेटा? गैस है। तो उदाहरण क्या बनेगा? अधिक मात्रा में भी गैस है और कम मात्रा में भी गैस है। एक बात बताओ तो क्या गैसों का मिश्रण इसका एग्जाम्पल नहीं होगा? बोलो क्या होगा बेटा इसका एग्जाम्पल? गैसों का मिश्रण, गैसों का मिश्रण जानते हो कि नहीं जानते रे? वायुमंडल में गैसें हैं ना, तो आपस में गैसें यहाँ पर मिली हुई है बेटा, बहुत सारी गैसें हैं, तो गैसों का यहाँ पर मिश्रण ले लेते हैं। या फिर आप कह सकते हो कि सर वायु में ऑक्सीजन जो घुली हुई है, वायु में ऑक्सीजन जो घुली हुई है, यह भी तो विलेय गैस और विलायक गैस इस प्रकार के विलयन का उदाहरण हुआ ना? बिल्कुल होगा बेटा। वायु में O2 जो होगा वो विलेय गैस और विलायक गैस का क्या हो जाएगा? उदाहरण हो जाएगा। और गैसों का मिश्रण भी क्या हो जाएगा? इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। क्लियर हो गया बेटा? चलो अब दूसरा, दूसरा देखो, दूसरा हमारे पास में क्या है? विलेय है द्रव और विलायक है गैस, यानी अधिक मात्रा में गैस है, अधिक मात्रा में क्या है? गैस है, और कम मात्रा में क्या है? द्रव है। तो इसका एग्जाम्पल देखो बेटा, अधिक मात्रा में गैस और कम मात्रा में द्रव है, तो ऐसी स्थिति में इसका एग्जाम्पल हो जाएगा जल वाष्प। एक बात बताओ तो जल वाष्प किसको कहते हैं? कभी आप लोगों ने पानी गर्म किया होगा तो पानी गर्म किए होगे तो उससे भाप या वाष्प बना है, ऊपर की ओर उड़ गया है ना, तो गैसीय अवस्था में मिला हुआ है, लेकिन उसमें द्रव कम मात्रा में है। द्रव क्या है? कम मात्रा में, अधिक मात्रा में क्या है? गैस है। इसलिए जलवाष्प जो है वो किसका एग्जाम्पल हो जाएगा बच्चे? जिसमें विलेय द्रव और विलायक क्या होगा? गैस होगा। ऐसा विलयन का एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? जलवाष्प हो जाएगा। चलो अब आगे तीसरा नंबर देखो। तीसरे नंबर में क्या है हमारे पास में? विलायक गैस है, यानी अधिक मात्रा में क्या है? गैस है, और कम मात्रा में ठोस है। अधिक मात्रा में गैस है और कम मात्रा में क्या है बेटा? ठोस है। तो इसका, इसका एग्जाम्पल हो जाएगा बेटा धुआं। क्या हो जाएगा जल्दी से बताओ? धुआं, धुआं। और एक बात बताना, कपूर को कभी आप लोगों ने जलाया है क्या? जलाए होगे तो बेटा कपूर जो होता है ना, जलने के बाद ये कभी द्रव अवस्था में परिवर्तित नहीं होता, बल्कि यह सीधे ठोस अवस्था में किसमें चेंज हो जाता है? ठोस अवस्था से गैसीय अवस्था में चेंज हो जाता है। तो वायु में कपूर, किसमें कपूर?
वायु में कपूर जो मिला हुआ है, वायु में कपूर जो मिल जाएगा जलने के बाद में, तब अधिक मात्रा में गैस रह जाएगा और कम मात्रा में क्या रह जाएगा, ठोस रह जाएगा। जो कपूर है, कपूर ठोस है ना, ये वायु में मिल जाएगा तो अधिक मात्रा में क्या हो जाएगा, गैस, और कम मात्रा में क्या हो जाएगा, ठोस रह जाएगा। वायु में कपूर जो है किसका एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है, विलायक गैस और विलेय ठोस का एग्जाम्पल है। ठीक है बेटा, कपूर का जलने के बाद सीधे गैसीय अवस्था में परिवर्तन क्या कहलाता है बेटा, कमेंट करके बताओगे, बताना जरा क्या कहलाता है। तो, तो ये कहलाता है बेटा ऊर्ध्वपातन या सब्लिमेशन। ऊर्ध्वपातन या क्या कहलाएगा, सब्लिमेशन कहलाएगा। और इसका एग्जाम्पल और है नैफ्थलीन। क्या एग्जाम्पल है बेटा, नैफ्थलीन। नैफ्थलीन को तो हमारे इधर डामर गोली कहते हैं, आपके यहाँ बताना क्या कहते हैं, ठीक है, कमेंट में बताना कि नैफ्थलीन को और क्या कहते हैं, है ना, डामर गोली। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। अगला है चौथा नंबर, जिसमें बेटा विलायक द्रव है और विलेय क्या है, विलायक द्रव है और विलेय क्या है, गैस है। तो यानी द्रव अधिक है और गैस क्या है, कम है। एक बात बताओ, कभी आप लोगों ने सोडा पिया है क्या? अगर सोडा पिया है बेटा तो वो उसका एग्जाम्पल है, किसका एग्जाम्पल है वो, विलायक द्रव और विलेय गैस का, यानी द्रव में गैस मिला हुआ है। द्रव में क्या मिला हुआ है, गैस मिला हुआ है। तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, सोडा वाटर। क्या हो जाएगा, सोडा वाटर। क्या एग्जाम्पल हो जाएगा इसका, सोडा वाटर। सर जी सोडा वाटर क्या चीज है? भैया सोडा वाटर कुछ और नहीं है, जल है प्लस इसमें CO2 मिला हुआ है। जल है और क्या मिला हुआ है इसमें, CO2, दोनों का मिश्रण ही क्या कहलाता है बेटा, सोडा वाटर कहलाता है। क्या कहलाता है, सोडा वाटर कहलाता है। चलिए आगे देखते हैं, विलायक भी द्रव और विलेय भी द्रव। ए भैया ये तो बड़ा अच्छा एग्जाम्पल हो जाएगा, इसका तो सभी लोगों को पता रहता है, सही बात है कि नहीं। चलिए विलेय भी क्या है बेटा, इसमें द्रव है, और विलायक भी क्या है, द्रव है। जल्दी से बताओ, यदि जल में, यदि जल में मैं एल्कोहल मिला दूं, क्या मिला दूं, एल्कोहल। जल में क्या मिला दिया जाए, एल्कोहल मिला दिया जाए, तो विलेय भी द्रव है और विलायक भी क्या है बेटा, द्रव है। तो ये एग्जाम्पल किसका हो जाएगा, जिसमें विलेय द्रव और विलायक द्रव हो, ऐसे विलयन का एग्जाम्पल हो जाएगा जल प्लस एल्कोहल। ठीक है, आगे चलें। छठवें नंबर पे देखो, हमारे पास में विलेय कौन है, ठोस है, और विलायक कौन है, द्रव है। विलेय कौन है बेटा, ठोस, और विलायक क्या है, विलायक क्या है, द्रव है। यानी द्रव में ठोस को घोलना है, द्रव में किसको घोलना है, ठोस को घोलना है। यानी द्रव में ले लो, यानी जल को ले लो बेटा द्रव के रूप में, और ठोस में ले लो शक्कर। क्या ले लो ठोस में, शक्कर ले लो। तो ये किसका एग्जाम्पल हो जाएगा, ये हो जाएगा विलायक द्रव और विलेय ठोस का एग्जाम्पल हो जाएगा। जल और शक्कर, शक्कर का मिश्रण क्या हो जाएगा, जल और शक्कर का मिश्रण इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। इतनी बात समझ में आई कि नहीं आई? हाँ, आप नमक भी ले सकते हो भाई, नमक भी ले सकते हो जल में, है ना, शक्कर के अलावा नमक भी घोल सकते हैं। ठीक है, चलो तो इसके आगे हम अब बात करते हैं बेटा, जिसमें विलायक ठोस है और गैस क्या है, विलेय है, यानी अधिक मात्रा में ठोस है और कम मात्रा में क्या है, गैस है। तो इसके लिए एग्जाम्पल हो जाएगा बेटा धातुओं की सतह पर गैसों का अधिशोषण। क्या हो जाएगा इसका एग्जाम्पल, धातुओं की, धातुओं की सतह पर, सतह पर गैसों का गैसों का अधिशोषण। अधिशोषण मतलब होता है बेटा किसी भी सतह के ऊपर अधिशोषण लिख दूं पहले, अधिशोषण किसी भी सतह के ऊपर किसी दूसरी चीज का चिपक जाना अधिशोषण कहलाएगा। ठीक है, तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा? देखो ठोस अधिक है और गैस क्या है यहाँ पर कम मात्रा में उपस्थित है, तो धातुओं की सतह पर गैसों का अधिशोषण इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक बात, समझ में आ गई बात। जैसे यदि हम बात करेंगे कि हाइड्रोजन गैस जो होता है बेटा ये पैलेडियम धातु पर, तो हाइड्रोजन का पैलेडियम, पैलेडियम धातु पर क्या हो जाता है? अधिशोषण हो जाता है। क्या हो जाता है? अधिशोषण हो जाता है। H2 का पैलेडियम पर अधिशोषण इसका एग्जाम्पल हो जाएगा, अधिशोषण इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। ठीक बात है। अब आगे कि जिसमें विलायक ठोस है और विलेय द्रव है, विलायक क्या है? ठोस है, और विलेय क्या है बेटा? विलेय है द्रव। तो इसमें एग्जाम्पल क्या हो जाएगा आपका? इसमें हो जाएगा CuSO4 into five H two, ये है कॉपर सल्फेट। क्या है बेटा? कॉपर सल्फेट, जिसमें हल्की नमी है तो इसमें कम मात्रा में द्रव है और अधिक मात्रा में ठोस है। कॉपर सल्फेट क्या है? ठोस पदार्थ है और इसमें हल्का पानी मिला हुआ है, तो आप कह सकते हैं कि यह ठोस विलायक और द्रव विलेय का यह एग्जाम्पल है। कॉपर सल्फेट के अतिरिक्त चांदी का अमलगम जो होता है, चांदी का अमलगम भी इसके अंतर्गत आ जाएगा। ठीक है, चांदी का, चांदी का अमलगम। सर अमलगम क्या होता है? अमलगम, अमलगम क्या होता है? तो भैया पारे का चांदी में यदि विलयन बना दिया जाए, पारे का किसमें बना दिया जाए? चांदी में विलयन बना दिया जाए, तो उसे कहते हैं चांदी का अमलगम। यानी पारा बेटा सामान्यतः पर द्रव अवस्था में रहता है, आप जानते हैं, है ना। सामान्यतः पर किस अवस्था में रहेगा? द्रव अवस्था में रहेगा। अब उसमें चांदी को घोल देंगे, यानी चांदी उसके अंदर मिश्रित हो जाएगा, तब वह क्या बना लेगा? चांदी का अमलगम बना लेगा। ठीक है, तो इस प्रकार से चांदी का अमलगम या फिर CuSO4 into five H two किसका एग्जाम्पल हो जाएगा? जिसमें विलायक ठोस है और विलेय क्या है? द्रव है। अब अंत में हम बात कर लेते हैं बेटा जिसमें विलायक भी ठोस है और विलेय भी ठोस है, यानी दोनों ठोस ठोस है, तो ऐसी स्थिति में इसका एग्जाम्पल हो जाता है बेटा मिश्र धातु। क्या हो जाता है? मिश्र धातु। मिश्र धातु में विलेय भी ठोस है, यानी जो अधिक मात्रा में उपस्थित है वह भी ठोस है, और जो कम मात्रा में उपस्थित है वह भी ठोस है। मिश्र धातु जैसे पीतल की बात अगर करते हैं हम लोग, है ना, पीतल की बात अगर करेंगे तो पीतल बेटा ये बनता है कॉपर और जिंक के मिश्रण से, कॉपर और जिंक के मिश्रण से बनता है, तो यह एक प्रकार का क्या है? मिश्र धातु है, और ये ठोस विलायक और ठोस विलेय का उदाहरण हो जाएगा। तो बेटा इस प्रकार से पदार्थों की भौतिक अवस्था के आधार पर विलयन के प्रकार यहाँ पर समाप्त होते हैं। तो बच्चों यदि आप लोगों को आज की क्लास पसंद आई हो, है ना, तो आप लोग Yadav sir PCMB classes को सबसे पहले subscribe करो।